आखिरकार लंबे इंतजार के बाद महाराष्ट्र राजनीतिक संकट पर supreme court का फैसला सामने आया है, जहां चीफ जस्टिस DY Chandrachud की अध्यक्षता में supreme court की 5 सदस्यीय संविधान पीठ ने पिछले साल महाराष्ट्र में हुए राजनीतिक संकट को लेकर फैसला सुनाते हुए इसे अब बड़ी बेंच को सौंप दिया है। supreme court ने कहा कि स्पीकर को राजनीतिक दल की तरफ से नियुक्ति व्हिप को ही मान्यता देनी चाहिए। अध्यक्ष को हटाने का नोटिस, अयोग्यता नोटिस जारी करने के लिए अध्यक्ष की शक्तियों को प्रतिबंधित करेगा या नहीं, जैसे मुद्दों को एक बड़ी पीठ की ओर जांच की जरूरत है। साथ ही supreme court ने कहा कि व्हिप को पार्टी से अलग करना लोकतंत्र के हिसाब से सही नहीं होगा। पार्टी ही जनता से वोट मांगती है, सिर्फ विधायक तय नहीं कर सकते कि व्हिप कौन होगा। uddhav thackeray को पार्टी विधायकों की बैठक में नेता माना गया था। 3 जुलाई को स्पीकर ने shivsena के नए व्हिप को मान्यता दी थी। इस तरह दोनों नेता और 2 व्हिप हो गए थे। स्पीकर को स्वतंत्र जांच कर फैसला लेना चाहिए था। गोगावले की व्हिप मान लेना गलत था क्योंकि इसकी नियुक्ति पार्टी करती है। तो आपको बता दें कि लंबे इंतजार के बाद supreme court ने महाराष्ट्र राजनीतिक संकट मामले को लेकर फैसला सुनाया है, जहां चीफ जस्टिस DY Chandrachud की अध्यक्षता में supreme court की 5 सदस्यीय संविधान पीठ ने इस मामले को अब बड़ी बेंच को सौंप दिया है और इस पर आगे क्या कुछ फैसला आएगा ये भी हम आपको बताएंगे। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें South Block Digital. नमस्कार।